दोस्तों, सुजुकी S cross SUV car को आखिरकार लॉन्च करने वाली है। ये अपने पिछले मॉडल की तुलना में पूरी तरह से बदले हुए डिज़ाइन के साथ आएगी। नए सुजुकी एस क्रॉस भारतीय बाज़ार में पहले से मौजूद मॉडल की तुलना में काफ़ी बोल्ड दिखती है। क्रॉसओवर को मारुति सुजुकी के प्रीमियम रिटेल नेटवर्क नेक्सा के ज़रिए भारतीय बाज़ार में प्रीमियम मॉडल के तौर पर बेचा जाता है। नई सुजुकी एस क्रॉस बाहरी तौर पर पहले से काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश दिखती है। दोस्तों, कार की पूरी जानकारी बताने से पहले हम चाहते हैं कि आप इस वीडियो को लाइक कर दें और हमारे YouTube channel Real Auto News को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि जल्द से जल्द आपको हमारी वीडियो की जानकारी मिल जाए। नई 2022 सुजुकी एस क्रॉस का फ्रंट लुक पूरी तरह से बदला गया है। इसमें नए बम्पर के साथ पियानो ब्लैक ग्रिल, नए ट्रिपल बीम, हैंड लैंप और नए डिज़ाइन किए गए फॉग लैंप असेंबली मिलती है। बोनेट पहले की तुलना में ज़्यादा आकर्षक दिखाई देता है। इसमें चौड़े सेंट्रल एयर इनटेक और फोकस किट प्लेट भी है। सुजुकी एस क्रॉस SUV में स्मार्टफ़ोन कनेक्टिविटी के साथ सात inch touch screen infotainment system, जबकि टॉप मॉडल में सैटेलाइट नेविगेशन के साथ 9 इंच यूनिट मिलता है। इसके अलावा dual zone climate control, heated front seat, keyless entry और एलईडी हैंडलैम्प जैसे फीचर्स पूरे मॉडल लाइनअप में स्टैंडर्ड है। ये SUV सुजुकी के all grip select for wheel drive system के साथ आती है। इसे इंस्ट्रूमेंट पैनल पर लगे डायल के ज़रिए कंट्रोल किया जा सकता है। नई सुजुकी एस क्रॉस में 48 volts S H V S mild hybrid technology दी गई है। SUV में 1.4 लीटर DITC इंजन मिलता है। ये इंजन 5500 आरपीएम पर एक सौ उनतीस पीएस का पावर और 2000 से 3000 आरपीएम पर 235 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है। इसमें लगी इलेक्ट्रिक मोटर तेरह दशमलव उनसठ पीएस का पावर और 50 एनएम का टॉर्क जनरेट कर सकती है। ये SUV सिर्फ़ 9.5 सेकंड में शून्य से 100 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार पकड़ सकती है और इसकी टॉप स्पीड एक किलोमीटर प्रति घंटा है। 4WD सिस्टम के साथ ये SUV 10.2 सेकंड में शून्य से 100 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार पकड़ती है। सेफ्टी फीचर की बात करें तो इसमें फ्रंट और rear parking sensor, traffic sign recognition, adaptive cruise control और ब्लाइंड स्पॉट मॉनिटरिंग जैसे फीचर्स दिए गए हैं। ये मॉडल छह कलर ऑप्शंस में आने वाली है। इसमें silky silver, metallic, titan dark grey, sphere blue, solid white, energetic red और कॉस्मिक ब्लैक जैसे रंग शामिल हैं। दोस्तों, इस कार की लॉन्चिंग डेट फ़िलहाल कंपनी ने फिक्स नहीं की है, लेकिन उम्मीद है कि जल्द ही अच्छी खबर आएगी। इसकी कीमत की बात करें तो ये पाँच लाख से बारह लाख के बीच होगी। उम्मीद है दोस्तों हमारी जानकारी आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जाते जाते हमारे इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।